दोस्तों STUDY91 के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए हिंदी की क्लास लेकर हाजिर हूं। जी हां दोस्तों, इसके पहले भी लगभग 30-35 क्लास मैंने UP Police के लिए अलग से बना के रखे थे। ये वीडियो दोस्तों जिस प्लेलिस्ट में जा रहा है उसी प्लेलिस्ट में मैंने आपके लिए चैप्टर वाइज वीडियो बना के रखा है, ठीक है। चैप्टर वाइज UP Police के लिए एकदम क्रीम आइटम है दोस्तों, उसको आप जरूर पढ़िएगा। और जो आज हम सेशन स्टार्ट कर रहे हैं ये बिल्कुल नया सेशन है। इस सेशन में दोस्तों हम नए नए सवालों को देखेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर में पूछे गए सवालों को देखेंगे और हल करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। देखिए हिंदी पढ़ा पढ़ा के मैं थक चुका हूं, इतने बार एक ही टॉपिक को पढ़ा है ना कि अब मुझे मतलब लगता है कि कहां कहां से मैं रस निकालूं उसमें, ठीक है। चलिए फिलहाल आज क्लास में जुड़ते हैं, कुछ और चीजों पर चर्चा करेंगे ताकि आपको अच्छा लगे। देखिए STUDY91 के प्लेटफॉर्म से दोस्तों टेस्ट सीरीज के लिए नया पोर्टल लॉन्च है, किताबें लॉन्च है, फ्री क्लास है, पेड क्लास है, तमाम चीजें हैं जिससे आप अपनी तैयारी को मजबूत बना सकते हैं। यहां पर दोस्तों UP Police परीक्षा के लिए हमारे पास दो किताबें हैं। एक किताब तो आपको बैच पे फ्री दिया जा रहा है, इसे आप ऑनलाइन ले सकते हैं, और इस किताब में दोस्तों प्रैक्टिस सेट दिया गया है। तो अब समय नहीं है दोस्तों आपके पास, तो जल्दी से आप प्रैक्टिस सेट वाली ये किताब ले लीजिए। ऑनलाइन आप हमारे वेबसाइट एप्लीकेशन से परचेज कर सकते हैं। सवाल सुनिएगा क्या कह रहा है बहुत ध्यान से, ठीक है। और ये सवाल दोस्तों यूपीपी परीक्षा में पूछा गया सवाल है, 2019 में जो पेपर हुआ था उसमें आया था कि उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए शब्द का सही समान अर्थ बताने वाला है, ठीक है। तो शब्द क्या दे रहा दोस्तों, शब्द आपके सामने है पत्थर। पत्थर का दोस्तों कौन इंगित करता है, तो लिख रहा है पत्थर का पाषाण होता है, बिल्कुल सही। अगर दोस्तों हम यहां पर्यायवाची की भी बात कर लेते कि पत्थर को क्या कहते हैं, तो देखिए पत्थर को क्या कहते हैं दोस्तों, पाषाण कहते हैं। पत्थर को दोस्तों क्या कहते हैं, शिला कहते हैं। पत्थर को दोस्तों क्या कहते हैं, प्रस्तर कहते हैं। पत्थर को क्या कहते हैं, पाहन कहते हैं, पाहन कहते हैं। जो बच्चा इन सब बातों को जानेगा वही तो जवाब देगा। तो इस सवाल का पहला उत्तर दोस्तों सही हो जाएगा, याद रखेंगे। गिरी मत करेगा दोस्तों, याद रखेगा गिरी पर्वत को कहा जाता है। गिरी किसे कहते हैं दोस्तों, गिरी, गिरी किसे कहते हैं, गिरी कहा जाता है पर्वत यानी पहाड़ को। किसे कहा जाता है, पर्वत को कहा जाता है, याद रखेंगे। नभचर कहा जाता है नभ में चरने वाला, और नभचर मतलब क्या, नभ मतलब आकाश, चरण चर मतलब चरने वाला, जो आकाश में उड़ने वाला पक्षी होता है उसको नभचर कहते हैं। और निर्भय कहते हैं जिसे भय ना हो। तो जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक। आप ये ना कहिएगा कि सर इतना घटिया सवाल आप पढ़ा रहे हैं। देखिए ये सवाल जो आपसे पूछा गया परीक्षा में, मैं वही तो आपको पढ़ा रहा हूं, ठीक है। आगे मैं ऐसे भी सवाल पढ़ाऊंगा जो नए होंगे, ठीक है। क्या लिखा है, उस सही विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए पद्य के उचित अलंकार का सबसे अच्छा विकल्प है। क्या दे रहा दोस्तों, पद दे रहा है यहां पर, रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। तो र र र र, जहां पर दोस्तों एक ही वर्ण का कई बार दोस्तों उच्चारण होता है, जहां पर वर्ण दोस्तों कई बार आ जाए, ठीक है। वर्ण मतलब क्या होता है दोस्तों, अक्षर। वर्ण का तात्पर्य क्या दोस्तों, अक्षर। जहां अक्षर दोस्तों कई बार आए, कई बार आए, उन्हें क्या कहा जाता दोस्तों, उन्हें कहा जाता अनुप्रास अलंकार। यमक अलंकार तब होता जब दोस्तों एक अक्षर दो बार आए और उसके अर्थ अलग अलग हो जाएं, ऐसा तो है नहीं, रूपक भी नहीं होगा, उपमा भी नहीं होगा। तो सही जवाब क्या दोस्तों? अनुप्रास अलंकार, ठीक है, अनुप्रास अलंकार होगा। जैसे बचपन में हम लोग खिलवाड़ करते थे, चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदनी रात में चांदी के चम्मच से चटनी चटाई, तो च च च, हाँ, खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां, हाँ, तो ख ख ख, तो याद रखिएगा इस तरह से हमें याद रखना, एक एक वर्ड जहां पर आ जाए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पर आते हैं। अगला सवाल दे रहा दोस्तों, ये भी आपके 2019 वाले पेपर में पूछा गया सवाल है। उस सही विकल्प का चयन कीजिए जो रेखांकित शब्दों का सही अव्यय का भेद हो। अव्यय का भेद पूछ रहा, जी हाँ अव्यय। अब दोस्तों अव्यय की बात कर दी, चलो मुझे बताओ अव्यय को और क्या कहते हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों, अव्यय को कहते हैं अविकारी, ठीक है, क्या कहते हैं दोस्तों? अविकारी। क्या कहते हैं दोस्तों? अविकारी। और अव्यय में आता कौन कौन है दोस्तों? तो अव्यय में आता है क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण आता है ना, क्रिया विशेषण क्या दोस्तों? यह अव्यय में आता है। इसी तरह से संबंध बोधक क्या है दोस्तों? संबंध बोधक, संबंध बोधक अव्यय में आता है। इसी तरह से समुच्चय बोधक क्या होता है दोस्तों? यह भी अव्यय में आता है। यह अव्यय के चार भेद होते हैं, ठीक है। और चौथा हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा? विस्मयादि बोधक, ठीक है। तो याद रखेगा विस्मयादि बोधक, ये चार होते हैं दोस्तों, इसको याद रखेगा। इसी तरह से विकारी वाले में क्या आ जाता है दोस्तों? तो विकारी वाले में आ जाता है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, वो चार इसमें आते हैं, बाकी इसमें आते हैं। यहां पर लिख रहा दोस्तों, सीता के आगे रमा खड़ी है, सीता के आगे। देखिए क्रिया विशेषण तब होता है जब कोई शब्द क्रिया की विशेषता बताता है, ठीक है, लेकिन ऐसा है नहीं। यह दोस्तों सीता के आगे यानी सीता से संबंध को दर्शाते हुए बता रही कि सीता के आगे खड़ी है, तो यहां पर आपका उत्तर क्या होगा? संबंध बोधक अव्यय होगा। समुच्चय बोधक भी नहीं होगा। समुच्चय बोधक तब होता जब समूह का बोध होता, जैसे कक्षा के बच्चे शोर मचा रहे थे, कक्षा में बच्चे शोर मचा रहे थे, तो एक कक्षा में क्लास में बहुत सारे बच्चे होते हैं, ठीक है, तब हम कहते हैं, ठीक है। और विस्मयादि बोधक कब होता? जब हे हो अरे आता, ठीक है, इस तरह के विस्मय वाले शब्द आते हैं तब हम करते हैं। यहां पर क्या हो जाएगा? संबंध बोधक हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े दोस्तों, यह भी 2019 के पेपर में पूछा गया सवाल है। सही विकल्प का चयन करें जो अशुद्ध वाक्य के शुद्ध रूप को बनाता हूं, ठीक है। एक वाक्य दे रहा घूमना सुबह अच्छा है, नहीं घूमना सुबह अच्छा नहीं दोस्तों, क्या करेंगे? घूमना अच्छा है सुबह बिल्कुल गलत है, घूमना सुबह है अच्छा ये भी गलत है, सुबह अच्छा है घूमना ये भी गलत है, सुबह घूमना अच्छा है ये दोस्तों एकदम परफेक्ट है। अब ऐसे सवालों पे आप चर्चा करोगे, बेइज्जती मत कराओ यार, ठीक है, खुद से करो। अच्छा बहुत बच्चे सोच रहे होंगे सर बड़ा आसान सा सीरीज है, देखो आसान नहीं है, पूरे सवालों को आप हल करिए तब समझ में आए कि आसान है कि कठिन है। थोड़े बहुत सवालों को देखकर क्या करेंगे। आगे बढ़िए, लिख रहा उस विकल्प का चयन करें जो बताता है कि नीचे दिए गए छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं हैं। अब बताइए क्या करेंगे दोस्तों, अब जिसे छंद में मात्रा निकालने आएगा वो बच्चा बता सकता है, और मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया है, फिर से कह रहा हूं, आप UP Police के वीडियो में जाइए, वहां छंद का वीडियो जाकर देख लीजिए, वहां मैंने विस्तार से बताया कि कैसे मात्रा निकाली जाती है, ठीक है। बहुत आसान है मात्रा निकालना, ठीक है। जहां छो, छोटी की जितनी भी मात्राएं होती हैं, चाहे छोटी छोटा हो, मतलब जो लघु वाली मात्राएं होती हैं उनको एक नंबर देते हैं, वर्ण को एक नंबर देते हैं, बड़ी मात्राओं को दोस्तों दो नंबर से इंडिकेट किया जाता है। जैसे मान लो मान लो मैं यहां लिखा दोस्तों नितिन, क्या लिखा दोस्तों नितिन। अब इसका मात्रा बनाना तो ये बनेगा मात्रा, देखिए ये तीन खड़ी पाई कर देंगे, यही नितिन लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से याद रखेंगे। चलिए यहां पर पूछा कितनी मात्राएं हैं, करते अभिषेक पयोद हैं, बलिहारी इस देश की, हे मातृभूमि तू सत्य है, सगुन मूर्ति सर सर्वश की, सर्वेश की, ठीक है, सर्वश मतलब सभी, ठीक है। तो की तो यहां पर दोस्तों क्या लिख रहा, पंद्रह से तेरह के क्रम में अट्ठाईस, अच्छा पहले और तीसरे क्रम में बारह, प्रत्येक चरण में चौबीस और प्रत्येक चरण में बारह। तो दोस्तों बताना चाहूंगा ये जो एग्जाम्पल है ये उल्लाला का एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल दोस्तों? उल्लाला का एग्जाम्पल है। और उल्लाला क्या होता है दोस्तों? उल्लाला क्या होता है? उल्लाला के पहले और तीसरे चरण में, पहले प्लस तीसरे चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो याद रखेगा पंद्रह मात्राएं होती, पंद्रह मात्राएं होती हैं। और दूसरे दूसरे और चौथे चरण में, दूसरे प्लस चौथे चरण में, ठीक है, यहां कितनी मात्राएं होती? तेरह मात्राएं होती। यही पंद्रह और तेरह जोड़ेंगे तो पांच तीन आठ और एक एक दो, तो कुल मात्राएं कितनी हो जाती दोस्तों? उल्लाला में कुल मात्राएं कितनी होती हैं? याद रखेगा उल्लाला में कुल मात्राओं की संख्या 28 है। इस प्रकार दोस्तों इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। ऐसा कईयों बार दोस्तों इस सेंटेंस ही देखकर पूछ लेता है कि बताइए यहां पर क्या होगा, ठीक है। अच्छा एक चीज और दोस्तों, यह किसका उदाहरण माना जाता है? तो यह दोस्तों अर्ध सममात्रिक छंद का उदाहरण है। किसका? अर्ध सममात्रिक छंद, ठीक है, अर्ध सममात्रिक छंद का उदाहरण है। यह भी बताएगा, का पता कल को उल्लाला में यही पूछ दे आपसे, ठीक है। अब लगा थोड़ा सा कठिन आया, ठीक है, चलिए आएगा, अच्छा खराब सब आएगा। ये आपके पेपर का ही सवाल दे रहा हूं। चार पांच दिन दोस्तों पहले पेपर के सवाल करते हैं, बाद में अच्छा मैं हमेशा पेपर के सवाल क्यों कराता हूं, शुरुआत यहां से क्यों करता हूं, इसलिए जब आपको यह पता होगा कि पेपर में क्या पूछा जाता है तब ना आप टेस्ट सीरीज हल कर पाओगे। फिर मैं आपको डायरेक्ट टेस्ट सीरीज ही दे दूं तो टेस्ट सीरीज के लिए तो पोर्टल अवेलेबल है, आप सीधा वहां जाके टेस्ट दो। क्या गारंटी कि जो मैं दूंगा वही फंसेगा, जो परीक्षा में आया पहले उसे तोड़ मरोड़ के समझते हैं। लिख रहा उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए मुहावरे का सही अर्थ है, ठीक है। मुहावरा अंक भरना, अंक भरना मुहावरे का अर्थ क्या होता है दोस्तों? तो अंक भरना, अंक मतलब होता है गले लगना। क्या होता है दोस्तों? गले लगना, रो पड़ना नहीं, गले लगाना, ठीक है। अंक भरना मतलब गले लगाना होता है, इसको याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो यहां पर बिल्कुल परफेक्ट जवाब होगा, ठीक है। और आगे आ जाइए, करा उस विकल्प का चयन कीजिए जो बताता है कि संयोग और वियोग जो है किस रस के रूप है, ठीक है। तो संयोग और वियोग दोस्तों यह श्रृंगार रस के रूप है, लेकिन श्रृंगार को थोड़ा सही लिख लीजिए, ऐसे लिखाएगा, शुद्ध श्रृंगार कैसे लिखाएगा, ऐसे लिखाएगा, ठीक है। नायक नायिका का जब मिलन होता है तो संयोग श्रृंगार, और नायक नायिका जब एक दूसरे से बिछड़ते हैं तो वियोग श्रृंगार। वो बेवफा बेवफा थी। हाँ, तो याद रखिएगा ये हो जाएगा संयोग और वियोग। तो किसके भेद हो जाएंगे दोस्तों, यहां ऑप्शन नंबर तीन कर लीजिएगा। दोस्तों कई बार आपसे क्या पूछता है, अस्थाई भाव भी पूछता है, तो उस कंडीशन में दोस्तों श्रृंगार रस का अस्थाई भाव क्या हो जाएगा दोस्तों, रति हो जाएगा, रति, ठीक है, ये भी याद रखेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, ये सब अच्छे अच्छे सवाल है, इनको जरूर ध्यान में दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, उस सही विकल्प का चयन कीजिए जो निर्देशानुसार वाक्य परिवर्तन वाला सही विकल्प है। वाक्य परिवर्तन के हिसाब से सही विकल्प क्या है, एक वाक्य दे रहा है पिताजी पढ़ रहे हैं, तो ये जो वाक्य दोस्तों पिताजी पढ़ रहे हैं, मैं आपको बताना चाहूंगा ये कर्तृवाच्य है। कैसा है दोस्तों, यह कर्तृवाच्य का उदाहरण। कर्तृवाच्य में क्या होता है, कर्ता की प्रधानता होती है, और आपको इस कर्तृवाच्य को बदलना है कर्मवाच्य में। कर्मवाच्य में प्रधानता कर्म की हो जाती है, और भाववाच्य में क्या होता है दोस्तों, हमेशा नकारात्मक तरह के आते हैं, जैसे माताजी से चला नहीं जाता, मुझसे पढ़ा नहीं जाता, आ, ये सब आता है, तो ये नकारात्मक वाले आते हैं, वो भाववाच्य में आते हैं, वहां भाव की प्रधानता होती है। तो याद रखिए क्या लिख रहा है दोस्तों, पत्र पिताजी द्वारा पढ़ा गया, नहीं, पत्र पिताजी, पत्र पिताजी ने पत्र पढ़ा गलत, पिताजी से पत्र पढ़ा जा रहा है और पिताजी पत्र पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों हमेशा याद रखिए जब आप कर्मवाच्य में जाते हैं तो हमेशा आप द्वारा का प्रयोग करते हैं। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर आपको कर्म की प्रधानता देनी है, इसलिए दोस्तों आप यहां क्या करेंगे, इस तरह का करेंगे। तो क्या करेंगे, अब बच्चों के दिमाग में ऑप्शन नंबर एक और तीन में चुनाव करना है, तो ज्यादातर बच्चे यही चूज करते हैं, ठीक है। लेकिन ये सेंटेंस ऐसे नहीं होना चाहिए था, ऐसे होना चाहिए पिताजी द्वारा पत्र पढ़ा जा रहा है, तब होता। यहां पर याद रखेगा, यहां पिताजी को दोस्तों उनकी प्रधानता दिखा रही है, द्वारा देख करके टिक मत कर दीजिएगा, गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन करिएगा, पिताजी से पत्र पढ़ा जा रहा है या पिताजी द्वारा पत्र पढ़ा जा रहा है। अगर इस से को हटा के हम द्वारा भी लगा दे दिक्कत नहीं, लेकिन यहां पर सेंटेंस एरर है, यहां पर द्वारा देख के जल्दीबाजी में गलती मत कीजिएगा, सेंटेंस एरर है। इसको पत्र यहां नहीं, पत्र यहां होना चाहिए। पत्र पिताजी द्वारा पढ़ा गया गलत है, पिताजी द्वारा पत्र पढ़ा गया ये दोस्तों सही होता, ठीक है। तो चीजों को समझिएगा इस हिसाब से दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन करना पड़ा, वरना कितने ऐसे बच्चे हैं कॉपी कलम लेके बैठिए तब समझ में आएगा कौन सा आसान है कौन सा कठिन है, तब समझ पाओगे, तब जान पाओगे कि हाँ हम सही दिशा में पढ़ रहे हैं कि गलत दिशा में, ठीक है। आगे देखो, योजक चिन्ह का सही उदाहरण कौन सा है। जिन बच्चों ने विराम चिन्ह वाला चैप्टर डिटेल में पढ़ा होगा उनके लिए सवाल दोस्तों योजक चिन्ह। योजक चिन्ह लगता कहां है, जैसे आपने लिखा दोस्तों शुभ लाभ, क्या लिखा, यहां लिखा शुभ, यहां लिखा लाभ, तो शुभ और लाभ के बीच में दोस्तों यही जो चिन्ह है यही योजक चिन्ह है। अच्छा सर ऐसे तो हम कहते हैं मेरा दिल बाग बाग हो गया, तो ये जो बाग बाग शब्द है सर इसमें भी तो हम योजक चिन्ह लगाते हैं, बिल्कुल लगाते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, अब आप समझ गए, भाई बहन, माता पिता, सुख दुख, रात दिन, लाभ हानि, पाप पुण्य, झूठ सच, सत्य असत्य, तमाम जगह योजक चिन्ह लगता है। उसी तरह से यहां बताना है। लिख रहा है शिव जी और शिवेश भाई बहन है, ठीक है। तो याद रखिए भाई और बहन के बीच में दोस्तों यहां योजक चिन्ह है, बिल्कुल सही उदाहरण है। हेमा गुनगुन माया सहेलियां हैं। ये जो दे रहा दोस्तों ये तो कॉमा दे रहा है, ठीक है, कामा दे रहा है, ये तो अल्प विराम हो गया, ठीक है, तो ये तो गलत हो जाएगा। रोहन ने कहा, कोई किसी से कहता उसके बाद जो चिन्ह लगता दोस्तों ये निर्देशक चिन्ह होता है, ये भी यहां गलत जवाब है, ठीक है। तो दोस्तों बाकी का क्या हो जाएगा, ये सब गलत ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर एक है जो सही जवाब दे रहा है, ठीक है। आगे बढ़िए दोस्तों, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से दिए गए शब्द के सही समास वाला विकल्प चुन करिए, ठीक है, जिसमें समास का सही विकल्प है, ठीक है। सप्त सिंधु, सवाल दे रहा दोस्तों सप्त सिंधु, और आपको पहचाना क्या है, सात सिंधुओं का समूह, सिंधुओं का नहीं, सात सिंधुओं का समूह, ठीक है, सही है, सात अच्छा अच्छा, अब देखिए गड़बड़ क्या है, नदियों का नहीं, देखिए अब दोनों लगेगा कि दोनों सही हैं। अब देखिए दोनों में देखिए एक शब्द लिखा है सिंधुओं, सिंधुओं, यहां पर वो लगाकर बिंदु नहीं दिया और यहां पर बिंदु दे दिया, तो क्या होगा दोस्तों, जब किसी का बहुवचन बनाते हैं, जैसे मान लीजिए हमने लिख दिया यहां सिंधु, क्या लिख दिया, सिंधु, सिंधु का जब बहुवचन करेंगे तो क्या करेंगे बताइए, सात सिंधुओं, सिंधुओं, ठीक है, सात सिंधुओं का समूह दोस्तों ये आएगा, यहां बिंदी नहीं, इस वजह से दोस्तों ये कट जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों ध्यान दीजिए, एक एक बिंदी, एक एक पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल लिख रहा है दोस्तों, उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए शब्द या वाक्य का सबसे अच्छा एक शब्द है, ठीक है। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द से सवाल दे रहा है। उपकार को मानने वाला, जो उपकार को मानता है उसी को तो कृतज्ञ कहते हैं, क्या कहते हैं, कृतज्ञ। और जो उपकार को न मानता हो, जो जो उपकार को न मानता हो, न मानता हो, उसे क्या कहते हैं दोस्तों, उसे कृतघ्न कहते हैं, ठीक है। परोपकारी किसे कहते हैं, परोपकार करने वालों, परोपकार मतलब दूसरों पर उपकार करने वाला, दूसरों पर, दूसरों पर उपकार, उपकार करने, करने, करने वाला, उसे क्या कहते हैं दोस्तों, उसे कहते हैं परोपकारी, ठीक है। और धर्मज्ञ मतलब क्या होता है दोस्तों, धर्म, धर्म से जुड़ा, धर्मज्ञ, ठीक है, धर्म से जुड़ा, ठीक है, तो धर्मज्ञ हो जाएगा। यहां पर क्या सही जवाब है, ऑप्शन नंबर एक दोस्तों आपका राइट आंसर है। आगे बढ़िए, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए जिनमें से एक शब्द दिए गए अनेकार्थी शब्द का एक अर्थ है। अनेकार्थी बताना, अनेकार्थी में क्या होता है दोस्तों, एक शब्द के अनेक मायने निकलते हैं, पर्यायवाची अलग होता है, अनेकार्थी अलग होता है। लिख रहा दोस्तों कनक, कनक दोस्तों कनक को क्या कहते हैं, तो कनक को सोना कहा जाता है। कनक कनक तय सोगुनी मां दत्ता अधिकाय, जो खाए बौराए जगत जो पाए बौराए। तो धतूरा जो खा लेता वो भी बौरा जाता है, और जो कनक का मतलब सोना भी होता है, वो जो पा जाता है वो भी बौरा जाता है। तो कनक का अर्थ क्या है दोस्तों, कनक का अर्थ याद रखेंगे सोना भी होता है, कनक का अर्थ दोस्तों धतूरा भी होता है, कनक का अर्थ आप नहीं जानते याद रखिए गेहूं भी होता है, कनक का अर्थ दोस्तों पलास भी होता है। मैंने कहा ना ये अनेकार्थी शब्द है। अगर इसी सवाल को हम पर्यायवाची समझकर करते हैं, अगर हम इसे पर्यायवाची समझकर जवाब दें तो तब दोस्तों कनक का जवाब क्या हो जाएगा, तब हम कहेंगे कनक को सोना कहा जाता है, कनक को स्वर्ण कहा जाता है, कनक को कंचन कहा जाता है, ठीक है। ये सब दोस्तों कनक का पर्यायवाची हो जाएगा जो सोने के परिप्रेक्ष्य में दोस्तों प्रयोग किए जाते हैं, ये सब जवाब हो जाएंगे। लेकिन यहां पर अनेकार्थी शब्द पूछ रहा था इसलिए आप पहले से अलर्ट रहिए, ठीक है। लिख रहा निम्नलिखित प्रश्न में विकल्पों में रेखांकित पद के उचित कारक को पहचानिए, ठीक है। कारक पहचानना दोस्तों कर्ता ने कर्म को करण से, हाँ ठीक है, तो उसी कारक को बताना है। लिख रहा दूध में बोतल, बोतल में दूध बचा है, बोतल में, में का तात्पर्य क्या दोस्तों, बोतल के भीतर, बोतल के भीतर की बात कर रहा है, भीतर का तात्पर्य क्या, अंदर, अंदर। तो दोस्तों कभी भी कहीं भी चीजें में मिल जाए या पर मिल जाए, ठीक है, जैसे मेज पर या फिर घर में, तो याद रखेगा दोनों में क्या होता है दोस्तों, अधिकरण कारक होता है। संबोधन कारक कब होता है, जब काकी के नानी ने रारी रे जवाब आता। क्या आता दोस्तों, जब जवाब क्या आता, काकी के नानी ने, नानी ने, ठीक है, ठीक है, जैसे अपना, अपनी, अपने नहीं आता था ना, इसी तरह से रा री रे, मेरा, मेरी, मेरे, हमारा, हमारी, हमारे, ठीक है। और का तुमका, तुमकी नहीं, ये काकी के अलग हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो जब ये बता दोस्तों स, अच्छा संबोधन नहीं भैया, संबोधन पे लगा दिया मैंने, ये है दोस्तों संबंध को दर्शाने वाला, ये संबंध पर आएगा। संबोधन पे क्या होता है दोस्तों, संबोधन पे आ जाता है हे हो अरे, ठीक है, ये होता है दोस्तों संबोधन पे, और संबोधन में आएगा नहीं। कर्ता ने कर्म को, यहां पर दोस्तों को आता है तब आ जाता है, ठीक है। फिलहाल गलत जवाब है, अधिकरण आ जाएगा। पहचान चिन्ह क्या है, में और पर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से क्रिया का सही रूप वाला विकल्प चुनिए। आप देख रहे हैं दोस्तों लगभग हर चैप्टर से सवाल देखने को मिल रहा है ना। लिख रहा है स्कूल बस पांच मिनट, अब आगे बताना दोस्तों ये सामान्य भविष्य काल में आपको लेके जाना है, ठीक है। अब देखिए आ रही है कर देता तो कंटिन्यू में हो जाता, आ रही है वो भी वर्तमान में हो जाता, अपूर्ण वर्तमान हो जाता। यहां दोस्तों आपको ले जाना सामान्य भविष्य में, तो स्कूल बस पांच मिनट में आ गई नहीं, आएगी करिए, क्या होगा, आके गई नहीं, आके चली गई नहीं, तो भूत में आ जाएगा, आएगी याद रखेगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। ये तो बहुत आसान सवाल दोस्तों, ऐसे सवाल तो आप धुआंधार कर ही लेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, निम्नलिखित प्रश्न में वाक्य की संरचना के आधार पर उसका भेद बताइए। रवि दीवार रंगने लगा है, रवि दीवार रंगने लगा दोस्तों क्या है, लिख रहा कृदंत क्रिया, बिल्कुल नहीं, पूर्वकालिक क्रिया नहीं। कई सारे किताबों में मैंने देखा जवाब दिया था पूर्वकालिक क्रिया, पता नहीं लोग क्या, क्या कर लेते हैं। देखिए पूर्वकालिक क्रिया ऐसे वाक्य में आती है जहां पर दो वाक्य होता है। जैसे मैं कहूं आ, आ, मैं पढ़ाकर, मैं खाना खाकर टहलने गया, तो पहले खाना खाया फिर टहलने गया, तो यहां पर खाना खाना पूर्वकालिक क्रिया है, क्योंकि टहलने के पहले की क्रिया खाना खाना है, तब दोस्तों होता है। यहां ऐसा कहां है भैया, तो ऐसा गलत है। नाम धातु भी नहीं होगा दोस्तों, ये संयुक्त क्रिया का उदाहरण है, क्योंकि दीवार को रंगना, पेंटिंग और करने लगना, ठीक है, ये दो चीजें हैं दोस्तों। तो रंगने लगना, दौड़ने लगना, ये सब दोस्तों संयुक्त क्रिया में आता है। ऑप्शन नंबर डी कीजिएगा, क्या कीजिएगा, डी कीजिएगा। बहुत सारी किताबों में अलग अलग दिया जवाब, लेकिन जो मेरे हिसाब से सही है मैं वो चीजें आपको बता रहा हूं। उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए शब्द का सही स्त्रीलिंग वाला विकल्प है, ठीक है। सही स्त्रीलिंग क्या दोस्तों, तो हंस क्या दोस्तों, हंस का क्या हो जाएगा, सॉरी स्त्रीलिंग नहीं होगा दोस्तों, ठीक है। हंस का क्या हो जाएगा, हाँ ठीक है, सही लिंग बोलना चाहिए वैसे इसे, ठीक है। तो हंस से मान लीजिए यहां पर, ठीक है, हंस लिखा है, तो हंस में जब आप परिवर्तन करेंगे तो क्या बनेगा, हंसिनी बनेगा, और हंसिनी में मात्रा का खेल है सब, ठीक है। ये दोस्तों क्या बनेगा, हंसिनी बनेगा, हंसिनी, ठीक है, ये आप याद रखेगा। इसी तरह से एक शब्द आता दोस्तों कोमल, कोमल से दोस्तों कोमलांगी बनता है। क्या बनता है दोस्तों, कोमलांगी। कभी गलती से कोमलांगिनी मत बना दीजिएगा, ठीक है, कोमलांगिनी मत बना। इसी तरह से भुजंग जो शब्द है, भुजंग, भुजंग से क्या बनता है दोस्तों, भुजंग से भुजंगी बनता है। भुजंगी बनता है कि भुजंगिनी, बताइए, सोचिए समझिए, जवाब दीजिए यहां पर, ठीक है। भुजंग से भुजंगिनी बनेगा कि भुजंगी बनेगा, ठीक है, सोचिए समझिए। जिस तरह से हंस से हंसनी बना है, ठीक है, ये अपने दिमाग पर जोर डालिए। मैंने कई बार आपको पढ़ा है, मैं आपसे कह रहा हूं ना, जो पीछे मैंने वीडियो पढ़ा है दोस्तों, एक बार वो आकर देख लीजिए, आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ध्यान दीजिए, STUDY91 के प्लेटफॉर्म से एक नया अभी हमारा टेस्ट जो है टेस्ट के लिए एक नया पोर्टल लॉन्च हुआ है, जिसका नाम है दोस्तों STUDY91 Pro। यहाँ दोस्तों STUDY91 Pro पर आइए, इस समय आपको टेस्ट देने की जरूरत है, और एक दो टेस्ट नहीं दोस्तों, बहुत कम अमाउंट में यहाँ पर 200 टेस्ट आपके लिए अवेलेबल है, 200 से अधिक टेस्ट अवेलेबल है, और चार्जेस समझ लीजिए 99 रुपीज से स्टार्ट है। निन्यानवे रुपए दोस्तों आपके लिए कुछ नहीं है। जब आप टेस्ट देंगे तो मजा खूब आएगा। यहां पर दोस्तों टेस्ट देते समय कई चीजें मिलेंगी, जैसे प्रीवियस ईयर पेपर भी मिलेगा, जैसे करंट अफेयर के सवाल भी मिलेंगे, सेक्शनल टेस्ट के भी सवाल मिलेंगे, और इसी तरह से मॉक टेस्ट का भी सवाल मिलेगा। तो दोस्तों आप विजिट कीजिए हमारे इस नए वेबसाइट पर, यहां पर कुछ टेस्ट आपके लिए निःशुल्क दिया गया है, तो पहले उसे हल करिए, बाद में नए प्रश्नों को हल करिएगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से दिए गए शब्द का सही लिंग रूप क्या है बताइए। जैसे शब्द दे दिया कुम्हार, तो कुम्हार का क्या हो जाएगा दोस्तों, कुम्हारी नहीं दोस्तों, कुम्हारिन हो जाता है। क्या हो जाता है दोस्तों, कुम्हार का क्या हो जाता है, कुम्हारिन। इसी तरह से दोस्तों ठठेरा का परीक्षा में खूब पूछता है, ठठेरा, तो ठठेरा का क्या होता है दोस्तों, ठठेरा का ठठेरिन हो जाता है। जबकि जो ठाकुर शब्द है, ठाकुर, ठाकुर का क्या हो जाता है दोस्तों, ठाकुर का ठकुराइन हो जाता है। क्या हो जाता है, ठाकुर का ठकुराइन हो जाता है। इसी तरह से लाला का क्या होता है, लाला का, लाला का दोस्तों ललाइन, लालाइन हो जाता है, लालाइन, ठीक है, लालाइन हो जाता है, ऐसे भी याद रखेंगे, ठीक है। कई सारे सवाल आते हैं यहां से, ठीक है। लोहार का लोहारिन हो जाता है, ठीक है। आगे देखिए, नीचे दिए गए शब्द का सही बहुवचन बताना है, ठीक है। बताते हैं, चुटिया शब्द लिखा है तो चुटिया का चुटिया करे कि चुटियों करे, ये यो और चुटियाए, ये तो गलत हो जाएगा। बच्चा या तो या या तो यो में परेशान है दोस्तों, चुटियों नहीं होगा, चुटिया का चुटिया हो जाएगा। अच्छा एक चीज और बताऊं, इस तरह या वाले शब्द में बड़ा कंफ्यूजन होता है। जैसे शब्द देता चिड़िया, तो चिड़िया एक चिड़िया है, जब इसका बहुवचन बनाते हैं तब क्या हो जाता है, चिड़िया हो जाता है, यहां यहां चंद्र बिंदु लग जाता है। ठीक उसी तरह से एक और एग्जांपल लीजिए, शब्द देता है डिबिया, डिबिया का बहुवचन क्या हो जाता है दोस्तों, डिबिया हो जाता है, ठीक है, डिबिया हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों याद रखेगा, ठीक है। बूढ़ी से बुढ़िया हो जाएगा, बुढ़िया का बुढ़िया हो जाएगा, ठीक है। यहां लगाइएगा, ये बहुवचन हम लोग तैयार कर रहे हैं। आगे बढ़िए, उस विकल्प को चुनिए जो पूर्ण रूपेण सही वर्ण विच्छेद है। वर्ण विच्छेद मतलब क्या होता है दोस्तों, अक्षर को अलग अलग करना, अक्षर विच्छेद की बात कर रहा है, ठीक है। सभी अक्षर को अलग अलग करना है। जैसे लिख दिया कृपाण, तो ये जो कृपाण में क्री शब्द है ना, क्री शब्द, ये किससे मिलकर बना है, पहली बात क है, क में दोस्तों री शब्द लगा हुआ है, ठीक है, इसी में से हो जाएगा, क्री हो जाएगा, ठीक है, इसको याद रखेगा। उसी तरह से जो पाण शब्द है दोस्तों, यह आधा प है, इसमें अ लगेगा तो आ लगेगा तो कृपाण हो जाएगा, ठीक है। कृपण दिया है, कृपण, तो अ लगा दीजिए अ, ठीक है। इसी तरह से ड़ के साथ अ लगेगा तो पूरा ड़ बन जाएगा। तो यहां पर देखिए करी गलत हो जाएगा, यहां हलंत लगना चाहिए, ये भी गलत हो जाएगा, सब हलंत नहीं लगाया है, ठीक है, इस वजह से गलत हो जाएगा। तो यहां पर आप जानते हैं जितने भी व्यंजन शब्द होते हैं, जैसे हम क की बात कर रहे हैं तो क का निर्माण किससे होता है, क धन अ, तो क धन अ करेंगे तो क पे हलंत रखना पड़ेगा ना। तो जितने भी व्यंजन होते हैं ये हमेशा स्वर की सहायता से बोले जाते हैं, और इसलिए जब स्वर अलग करेंगे तो व्यंजन के नीचे हलंत आवश्यक है, ठीक है। आगे बढ़िए, निम्नलिखित चार विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द पहचानिए। अब आपको लग रहा होगा सर बहुत आसान है, फिर मैं आपसे कह रहा हूं भैया आसान है, मेरा कोई दोष है क्या? 27 जनवरी 2019 में परीक्षा हुआ था उत्तर प्रदेश पुलिस का, ये उसी परीक्षा में पूछा गया सवाल है, मारो दोष नहीं खे, ठीक है, <laughs> मतलब राजस्थानी और सब मिला दे रहा हूं, ठीक है, तो इसमें मेरा कोई दोष नहीं है, याद रखेंगे कृष्ण जवाब होगा। इत-, ऐसे ही सवाल आता है। आपका, आपका कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ेगा बताइए? कॉन्फिडेंस तब बढ़ेगा जब ये सब सवाल हल करेंगे। आप कहेंगे अरे सर ये तो हलवा सवाल है, ये तो इतना हल्का हल्का सवाल पूछता, हाँ ऐसा ही सवाल पूछता है। आओ देखते हैं और सवाल, कुछ सवाल कठिन भी हैं, एकदम एकदम ही खराब नहीं है। सुनो, लिख रहा उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए वाक्य में विशेषण शब्द की विशेषता प्रकट कर रहा हो। ध्यान से पढ़िए, विशेषण शब्द की विशेषता याद रखिएगा, जो विशेषण की विशेषता बताए उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं दोस्तों प्रविशेषण। क्या कहते हैं? प्रविशेषण। हम्म, उसे कहते हैं प्रविशेषण, जो विशेषण की विशेषता बताए। और विशेषण जिसकी विशेषता बताए उसे क्या कहते हैं? उसे विशेष से कहते हैं। लिख रहा है इस पर्वतमाला में बहुत ऊंचे पहाड़ है, तो पहाड़ की विशेषता क्या दोस्तों? पहाड़ की विशेषता है कि पहाड़ क्या दोस्तों? बहुत ऊंचे हैं। तो पहाड़ क्या हो गया दोस्तों? पहाड़ शब्द हो जाएगा विशेष से। ध्यान से समझिएगा, ऊंचे ऊंचे शब्द क्या हो जाएगा दोस्तों? विशेषण। ऊंचे ऊंचे क्या हो जाएगा दोस्तों? विशेषण। और ये बहुत जो लगा दोस्तों ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा दोस्तों प्रविशेषण। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा प्रविशेषण। तो जो आपसे पूछा है प्रविशेषण वो क्या हो जाएगा? बहुत जो शब्द लिखा है ये प्रविशेषण। मान लीजिए इसमें प्रविशेषण नहीं पूछता, आपसे विशेष से पूछ देता तो क्या करते हैं सर? हम तब भी जवाब देते। भाई विशेष से पूछता तो पहाड़ विशेष से हो जाता, ऊंचा ऊंचा दोस्तों विशेषण हो जाता, और बहुत या कम जो शब्द लगा है वो क्या हो जाता दोस्तों? प्रविशेषण हो जाता। तो इस तरह से दोस्तों आप याद रखिएगा। आगे बढ़िए, उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए वाक्य का सही विकल्प है। लिख रहा है सर्वनाम का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। आप और हम ये भले कहें कि सर्वनाम का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है, जैसे मैं, तुम, हम, ठीक है, मेरा, तुम्हारा, हमारा, ये सब हो गया। लेकिन दोस्तों अगर इसका शाब्दिक अर्थ देखेंगे तो शाब्दिक अर्थ देखने के लिए आपको यहां पर शब्दों को तोड़ना पड़ेगा। तो हो जाएगा सर्व धन नाम, तो सर्व मतलब क्या हो जाएगा? सभी का, सभी का, और नाम का मतलब हो जाएगा नाम। तो सभी का नाम यानी सबका नाम, ठीक है, दूसरों का नहीं, ठीक है। दूसरे के लिए जो शब्द यूज होता पर, जैसे हम बोलते हैं परीक्षा, एक शब्द होता दोस्तों परीक्षा, तो परीक्षा में क्या हो जाता है दोस्तों? पर धन इच्छा, पर धन इच्छा बराबर क्या हो जाता है दोस्तों? परीक्षा हो जाता है, ठीक है, परिधन इच्छा, ठीक है। तो यहां पर पर जो शब्द होता है दोस्तों, इस पर का मतलब होता है दूसरा, ठीक है, दूसरे, तो दूसरे की इच्छा पर निर्भर करता है, इसलिए ऐसा हम कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल करते हैं। लिख रहा निम्नलिखित में से कौन सी गजानन माधव मुक्ति बोध द्वारा रचित नहीं है दोस्तों, वो बताना। जो रचित नहीं है वो बताना है। अंधा युग, पहला ही जवाब दे दिया दोस्तों। अंधा युग दोस्तों किसकी रचना है? याद रखेंगे अंधा युग यह धर्मवीर भारती जी की रचना है। किसकी रचना दोस्तों? धर्मवीर भारती जी की। बल्कि चांद का मुंह टेढ़ा है, भूरी भूरी खाक धूल, नए साहित्यकार का सौंदर्य शास्त्र, ये सभी किसकी रचना है दोस्तों? ये गजानन माधव मुक्तिबोध की रचना है, ठीक है। अब दोस्तों जब आप अंधा युग पे आ ही चुके हैं दोस्तों, धर्मवीर भारती की दो तीन रचनाओं का नाम आप और बताइए मुझे, जो परीक्षा में सबसे ज्यादा दोस्तों पूछा जाता है, हम उसके बारे में पूछना है, ठीक है। तो याद रखिएगा जब जब पेपर होता है तब तब कुछ चीजें आती हैं, जैसे सूरज का सातवां घोड़ा, सूरज का, सूरज का सातवां घोड़ा, ठीक है, सूरज का सातवां घोड़ा किसकी रचना दोस्तों? ये धर्मवीर भारती जी की सबसे प्रसिद्ध कृति में से एक है, इसको भी याद रखेगा। आगे बढ़िए दोस्तों, उस सही विकल्प का चयन कीजिए जो बताता है कि पृथ्वीराज रासो लेखक के रचनाकार कौन है। पृथ्वीराज रासो ये किसने लिखा दोस्तों? चंद्रबरदाई की कृति है और आदि काल के कवि हैं। किस काल के कवि दोस्तों? यह आदि काल के कवि हैं। उसी तरह से कल्हड़ की कृति कौन सी है दोस्तों? तो कल्हड़ ने राज तरंगिणी की रचना किया, राज तरंगिणी, ठीक है, राज तरंगिणी की रचना किया है। वाल्मीकि जी ने रामायण की रचना किया, संस्कृत रामायण जो है वो रचना किया। हर्षवर्धन जी की तीन प्रसिद्ध कृतियां हैं, उसमें से दो, दोस्तों कौन कौन सी है याद रखेगा। नागानंद का नाम सुना होगा, प्रियदर्शिका का नाम सुना होगा, सुना है कि नहीं कभी? ठीक है, बताइए मुझे इतने नाम से, ठीक है। तो ये सारी चीजें दोस्तों इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखेंगे। नागानंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका, ये तीन रचनाएं दोस्तों हर्षवर्धन जी की है। फिर से लिखिए, रत्नावली, रत्नावली, नागानंद, नागानंद और प्रियदर्शिका, और प्रियदर्शिका, ये दोस्तों रचना किसकी है? ये तीनों रचनाएं दोस्तों हर्षवर्धन की रचना है, तो ये सवाल आप याद रखिएगा, ठीक है। एक और मुझे याद आ रहा है धर्मवीर भारती जी की रचना गुनाहों का देवता। देखिए कई सारी रचना है गुनाहों का देवता, ठीक है। अभी मैं आपके सामने थोड़ा सा खुल नहीं रहा हूं, ठीक है, दो चार पेपर दीजिए फिर खुलते हैं, फिर धीरे धीरे खुलेंगे तो और ज्यादा एक्सपेंड किया जाएगा और ज्यादा विस्तार में बातचीत किया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ बच्चों में आ रहा होगा दिमाग में कि सर खुली जाइए तो क्या है, खुल जाए, आप आप इच्छा जाहिर कीजिए तो किया जाए। चलिए आइए खुलते हैं, कोशिश करते हैं खुलने का। उस विकल्प का चयन कीजिए जो बताता है कि सत्यार्थ प्रकाश उपन्यास के लेखक का नाम क्या है। सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने किया था दोस्तों? तो याद रखेगा दयानंद सरस्वती जी ने किया था। इसी दयानंद सरस्वती जी के द्वारा आर्य समाज की स्थापना किया गया था। आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती जी ने बंबई में किया। कब किया? तो 1875 में किया। इन्हीं के द्वारा दोस्तों वेदों की ओर लौटों का नारा दिया गया, वेदों की ओर और लौटों का नारा दिया गया, ठीक है। इन्हीं के द्वारा दोस्तों शुद्धि आंदोलन चलाया गया। क्या चलाया गया? शुद्धि आंदोलन। एक मिनट नितिन सर रुकिए, ये आप ज्यादा कर रहे हैं, आप सर हिंदी पढ़ा रहे हैं, आप व्याख्या में इतिहास ला रहे हैं। चलो हिंदी की व्याख्या लाते हैं। सुनो सुनो ध्यान से। हर्षवर्धन की रचना मैंने बताई दी आपको। हर्षवर्धन की रचना का नाम क्या है? याद रखेंगे रत्नावली, रत्नावली, नागानंद, नागानंद और प्रियदर्शिका, यही बताया था ना। अब देखिए जो आपके सामने और ऑप्शन दिया मैं वो बताता हूं। भवभूति, कभी भी दोस्तों भवभूति का नाम दे तो भवभूति की रचना का नाम क्या क्या दोस्तों? इनकी तीन प्रसिद्ध कृतियां हैं। किसकी? भवभूति साहब की तीन प्रसिद्ध, केवल तीन ही रचना इन्होंने किया और वो तीनों परीक्षा में आता है। क्या क्या आता दोस्तों? तो यहां रखिए, याद रखेगा महावीर चरितम, महावीर, महावीर।
चरितम, महावीर चरितम, ये इनकी पहली रचना है। दूसरी रचना याद रखेगा मालती माधव, मालती माधव, ये भी किसकी रचना दोस्तों? याद रखेगा मालती माधव, महावीर चरितम, मालती माधव, और एक रचना और आ जाएगा उत्तर रामचरितम। तीसरे नंबर पे उत्तर रामचरितम, उत्तर राम रामचरितम, ठीक है। ये तीन रचनाएं दोस्तों जो किसने रचित किया है दोस्तों, ये भवभूति जी ने रचित किया है, याद रखेगा। और जिस अरबिंदो घोष की बात कर रहे हैं, ये दोस्तों गरम दल के नेता थे, ठीक है। बाद में दोस्तों इन्होंने अध्यात्म धारण कर लिया और दोस्तों सदा के लिए शांत हो गए। इनकी एक प्रसिद्ध कृति दोस्तों नाम याद रखेगा सावित्री, परीक्षा में आता दोस्तों सावित्री किसकी रचना है, तो क्या बताएंगे? अरविंदो घोष साहब की रचना। एक रचना दोस्तों और याद रखेगा पोएट्री, कौन सी पोएट्री दोस्तों? फ्यूचर पोएट्री। क्या याद रखेंगे? Future, future poetry, future poetry किसकी रचना है? वो भी दोस्तों किसकी रचना? अरविंद घोष जी की रचना है। अब यही नहीं करना चाह रहा था, सोच रहा था धीरे धीरे आपको अपडेट करूं, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं। लिख रहा है हिंदी साहित्य अकादमी की ओर से हर वर्ष सलाका पुरस्कार दोस्तों किसे दिया जाता है? सलाका पुरस्कार भाषा संस्कृत के लिए नहीं, खेलकूद से कोई इच्छा नहीं है, तकनीकी से मतलब नहीं है, हिंदी को नई दिशा प्रदान करने वालों के लिए क्या दिया जाता है दोस्तों? सलाका पुरस्कार दिया जाता है। ये बढ़िया सवाल है, इसको भी ध्यान रखिएगा। आगे बढ़िए, उस विकल्प का चयन कीजिए जो सही संधि विच्छेद वाला विकल्प है। अत्यधिक, सवाल क्या दिया दोस्तों? अत्यधिक, ठीक है, अत्यधिक। तो अत्यधिक जो शब्द बना दोस्तों वो बना दोस्तों अति धन अधिक शब्द से, अति धन अधिक बराबर अत्यधिक हो जाता है। और यहां पर क्या आ जाता है दोस्तों? यह यण स्वर संधि का एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है? यण स्वर संधि का एग्जाम्पल है। तो अधन त्याधिक नहीं, अतिधन अधिक होगा, यह जवाब होगा। एक सवाल और नोट करेगा, सत्याग्रह, इसी से मिलता जुलता सवाल है सत्याग्रह। सत्याग्रह दोस्तों क्या होता है दोस्तों? सत्याग्रह में सत्य धन आग्रह होता है, सत्य धन आग्रह। तो दोस्तों यह अ और अ मिलकर दीर्घ स्वर संधि का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं? यह दीर्घ स्वर संधि है, जबकि यहां पर यण स्वर संधि है। तो बहुत सारे बच्चे यह यह देखकर आधा त देखकर समझते हैं कि यहां भी क्या होगा, यहां पर भी जो है यण संधि होगा। गलत है जवाब, याद रखिएगा यहां पर दीर्घ स्वर संधि है, ठीक है। आगे बढ़िए, उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए पद का सबसे उचित सामासिक युग्म पद है, ठीक है। समास में एक प्रत्यय जोड़कर क्या बन गया? सामासिक। लिख रहा आधार, आधार के साथ दोस्तों क्या लगा सकते हैं? तो आधार के साथ विचार लगा सकते हैं। हम लोग कहते हैं ना आधार विचार, ठीक है। तो सामासिक क्या सेट होगा? विचार। जैसे चाल और चलन के बीच में भी दोस्तों ये सामासिक पद है। क्या दोस्तों? यह भी सामासिक पद है, ठीक है। तो याद रखेंगे चाल चलन। उसी तरह से आदर निरादर, हाँ ये नीचे वाले का बना सकते हैं। फिलहाल यहां पर आचार विचार याद रखेंगे। आचार विचार आपका आधार विचार या आधार विचार नहीं दोस्तों, आधार यहाँ आचार होना चाहिए मेरे हिसाब से, एक बार आप चेक करिएगा, हो सकता है परीक्षा में आचार ही रहा हो। हमारे टाइपराइटर बंधु लोग दोस्तों यहाँ पे कुछ नया कारनामा करना चाहते हो, इस वजह से दोस्तों उनसे ऐसा हो गया हो। लिख रहा उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए शब्द का सही समान अर्थ वाला शब्द है, ठीक है। दुविधा, दुविधा को क्या कहते हैं दोस्तों? दुविधा को धर्म संकट कहते हैं, ठीक है। इंग्लिश में इसके लिए शब्द होता है डिलेमा। क्या होता है दोस्तों? डिलेमा। जैसे जब कभी आपका विवाह हो जाएगा तो पत्नी आ जाएगी, तो पत्नी और आपकी माता में अक्सर करके देखते होंगे थोड़ी बहुत जो है तालमेल नहीं बैठ पाती, और उस वजह से दोस्तों किसका साथ दिया जाए, ऐसे में न्यूट्रल रहो, ठीक है। तो किसका साथ दिया जाए? दुविधा है, क्या है? धर्म संकट है, दोनों जरूरी है भाई। माँ का साथ दोगे तो जिसने अपना घर छोड़ के आया उसका क्या, और उसका साथ दोगे तो जिसने आपको जन्म दिया उसका क्या, इसलिए दोनों का साथ देना होगा। तो धर्म संकट वाली कहानी है, ठीक है। यहाँ यथा तथ्य नहीं होगा, विस्तृत नहीं होगा, होनहार नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर एक चीज लिखा दोस्तों, आर यू रेडी, आप तैयार हैं? किसके लिए तैयार हैं? देखिए आपका परीक्षा निकट आने वाला है, तो मुझे लगता है कि आपको तैयारी किस चीज की करनी चाहिए दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ टेस्ट सीरीज की तैयारी करनी चाहिए, ठीक है, टेस्ट सीरीज की। अच्छा एक चीज और बताना चाहूंगा, बहुत सारे बच्चे ना यहाँ टेस्ट सीरीज का वेट कर रहे होंगे। देखिए यहाँ पे जो टेस्ट सीरीज कराया जाएगा वो कभी कोई भी संस्थान कंप्लीट टेस्ट सीरीज कराने में थोड़ा सा समर्थ होता है। आपको फ्री क्लास दिया सकता है, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर किए जा सकते हैं, लेकिन ये जो टेस्ट सीरीज मिलेगा दोस्तों यहां पर आपको और ज्यादा मेहनत के साथ तेजी से टेस्ट देने की जरूरत है, ठीक है। इसलिए आप विजिट कीजिए दोस्तों study ninety one pro dot com पर या STUDY91 Pro का एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, वहां पर जाके दोस्तों आप भरपूर टेस्ट दे सकते हैं। ये क्लास आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करेगी और तेजी से हिंदी का अगर टेस्ट देंगे तो और ज्यादा मजा आएगा, ठीक है। इसके अलावा बताना चाहूंगा हमारे प्लेटफॉर्म से आपकी परीक्षा की तैयारी होती है दोस्तों, कई सारे क्लासेस दिए जा रहे हैं अभी, जैसे मैथ की क्लास दोस्तों इवनिंग में सात बजे चल रही है, स्पेशली दोस्तों पुलिस एग्जाम के लिए, ठीक है। आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लीजिए, क्लास आपको मिल जाएगी, ठीक है। सुबह दस बजे दोस्तों जीएस की क्लास चलती है, ये भी प्लेलिस्ट में जाके चेक कीजिए। रीजनिंग की क्लास दोस्तों दोपहर में बारह बजे दी जा रही है, इसे भी आप अलर्ट रहिए, ठीक है। और रात को आठ बजे दोस्तों ये हिंदी की क्लास दी जा रही है, तो आप इसे भी देखिए, ठीक है। ये चार क्लासेस चल रही हैं जो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगी। बाकी दोस्तों आपके लिए जरूरी क्या है, तो आप STUDY91 Pro पर आइए, यहां पर दोस्तों आके टेस्ट दीजिए। ये टेस्ट सबसे ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जब दिन भर में दो चार टेस्ट देंगे ना, उससे और ज्यादा आकलन हो पाएगा। बाकी अभी UP Police के लिए दोस्तों जो कोर्स है उस कोर्स के साथ ये किताब दोस्तों निःशुल्क दिया जा रहा है। इस किताब में पांच स्टेट के पुलिस एग्जाम का मैटर दिया गया, कंप्लीट जीएस है इसमें, ठीक है, कंप्लीट जीएस है। इसके अलावा हमारा प्रैक्टिस सेट भी आ चुका है, वो प्रैक्टिस सेट भी आप ले सकते हैं, ठीक है। तो हमने प्रैक्टिस सेट ऑफलाइन के लिए भी निकाल दिया, उसमें बाकायदा ओ एम आर।
ओएमआर शीट भी है, तो आप उससे अपना टेस्ट भी दे सकते हैं। बाकी इस पोर्टल पर आकर दोस्तों जुड़िए और यहां से भी आप चीजों को लीजिए, ठीक है। तो चलिए सेशन दोस्तों यहीं पे समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं आपको काफी अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तभी आपके पास मैसेज जाएगा, नोटिफिकेशन जाएगा कि कब कौन सी क्लासेस दी जा रही है, ठीक है। बाकी STUDY91 हर समय आपके साथ खड़ा है, आप आइए और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आप सभी का। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।